लगभग पैंतीस साल का एक खान आँगन में आकर रुका। उसकी आवाज़ सुनाई दी, अम्मा, हींग लोगी। भीतर से नौ दस वर्ष के एक बालक ने निकलकर उत्तर दिया,
अभी कुछ नहीं लेना है, जाओ।
पर खान भला क्यों जाने लगा? मौलश्री के पेड़ के नीचे बने चबूतरे पर जरा आराम से बैठ गया और अपने साफे के छोर से हवा करता बोला, हींग ले लो अम्मा, हम अपने देश को जाता है, बहुत दिनों में लौटेगा। सावित्री हाथ धोकर रसोई घर से बाहर आई और बोली, हींग तो बहुत सी ले रखी है खान, अभी पंद्रह दिन हुए नहीं, तुमसे ही तो ली थी। खान उसी स्वर में फिर बोला, हेरा हींग है अम्मा, हमको तुम्हारे हाथ की बोहनी लगती है, एक ही तोला ले लो, पर लो ज़रूर। इतना कहकर एक डिब्बा सावित्री के सामने सरकाते हुए कहा, तुम और कुछ मत देखो अम्मा, यह हींग एक नंबर है। सावित्री बोली, पर हींग लेकर करूँगी क्या, ढेर सी तो रखी है। खान ने कहा, ले लो अम्मा, घर में पड़ी रहेगी, हम अपने देश को जाता है, खुदा जाने कब लौटेगा। और खान बिना उत्तर की प्रतीक्षा किए हींग तोलने लगा। इस पर सावित्री के बच्चे नाराज़ हुए, सभी बोल उठे,
मत लेना माँ, ज़बरदस्ती तोले जा रहा है।
मत लेना माँ, ज़बरदस्ती तोले जा रहा है।
कोरा सावित्री ने बच्चों को उत्तर न देकर हींग की पुड़िया ले ली। पूछा, कितने पैसे हुए खान? पैंतीस पैसे अम्मा। खान ने उत्तर दिया। सावित्री ने सात पैसे तोले के भाव से पाँच तोले का दाम पैंतीस पैसे लाकर खान को दे दिए। खान सलाम करके चला गया। पर बच्चों को माँ की यह बात अच्छी न लगी। बड़े लड़के ने कहा,
माँ, तुमने खान को वैसे ही पैंतीस पैसे दे दिए, हींग की ज़रूरत नहीं थी।
छोटा माँ से चिढ़कर बोला,
दो माँ, पैंतीस पैसे हमको भी दो, हम बिना लिए न रहेंगे।
मुन्नी, जिसकी उम्र आठ साल की थी, बड़े गंभीर स्वर में बोली,
तुम माँ से पैसे न मांगो, वह तुम्हें न देंगी। उनका बेटा वही खान है।
सावित्री को बच्चों की बातों पर हँसी आ रही थी। उसने हँसी दबाकर बनावटी क्रोध से कहा, चलो चलो, बड़ी बातें बनाने लग गए हो, खाना तैयार है। छोटा बोला।
पहले पैसे दो, तुमने खान को दिए हैं।
सावित्री हंस पड़ी, अच्छा चलो, पहले खाना खा लो, फिर मैं रुपया तुड़वाकर तीनों को पैसे दूँगी। तीनों ने खाना खाते खाते हिसाब लगाया कि पैसे बराबर कैसे बंटेंगे। छोटा कुछ पैसे कम लेने की बात पर बिगड़ पड़ा।
मैं कम पैसे नहीं लूँगा।
मुन्नी ने ही हार कर थोड़े कम पैसे लेना स्वीकार कर ली।
कई महीने बीत गए, सावित्री की सब हींग खत्म हो गई। इस बीच होली आई। होली के अवसर पर शहर में खासी मारपीट हो गई थी। सावित्री कभी कभी सोचती, Heengwala तो नहीं मार डाला गया। न जाने क्यों खान की याद उसे प्रायः आ जाया करती थी। एक दिन सवेरे सवेरे सावित्री उसी मौलश्री के पेड़ के नीचे चबूतरे पर बैठी कुछ बुन रही थी। उसने सुना, उसके पति किसी से कड़े स्वर में कह रहे हैं, क्या काम है, भीतर मत जाओ, यहाँ आओ। उत्तर मिला, हींग है, हेरा हींग। और खान तब तक आँगन में सावित्री के सामने पहुँच चुका था। खान को देखते ही सावित्री ने कहा, बहुत दिनों में आए खान, हींग तो कब की खत्म हो गई। खान बोला, अपने देश को गया था अम्मा, परसों ही तो लौटा हूँ। सावित्री ने कहा, यहाँ तो बहुत जोरों का दंगा हो गया है। खान बोला, सुना, समझ नहीं है लड़ने वालों में। सावित्री बोली, खान तुम हमारे घर चले आए, तुम्हें डर नहीं लगा? दोनों कानों पर हाथ रखते हुए खान बोला, ऐसी बात मत करो अम्मा, बेटे को भी क्या माँ से डर हुआ है जो मुझे होता। इसके बाद ही उसने डिब्बा खोला और एक छटांक हींग तोलकर सावित्री को दे दी। रेजगारी दोनों में से किसी के पास नहीं थी। खान ने कहा कि वह पैसा फिर आकर ले जाएगा। वह सलाम करके चला गया। इस बार लोग दशहरा दूने उत्साह के साथ मनाने की तैयारी में थे। चार बजे शाम को माँ काली का जुलूस निकलने वाला था। बच्चों ने कहा, हम भी जुलूस देखने जाएँगे। सावित्री के पति शहर से बाहर गए थे। सावित्री स्वभाव से भीरू थी। उसने बच्चों को पैसों का, खिलौनों का, सिनेमा का न जाने कितने प्रलोभन दिए, पर बच्चे न माने, सो न माने। नौकर रामू भी जुलूस देखने को बहुत उत्सुक हो रहा था। उसने कहा, भेज दो ना माँ जी, मैं अभी दिखाकर लिए आता हूँ। लाचार होकर सावित्री को बच्चों को बाहर भेजना पड़ा। उसने बार बार रामू को समझाया कि दिन रहते ही वह बच्चों को लेकर लौट आए। देखते ही देखते दिन ढल चला, अंधेरा भी बढ़ने लगा, पर बच्चे न लौटे। अब सावित्री को न भीतर चैन था न बाहर। इतने में उसे कुछ आदमी सड़क पर भागते हुए जान पड़े। वह दौड़कर बाहर आई, पूछा, ऐसे भागे क्यों जा रहे हो? जुलूस तो निकल गया ना? एक आदमी बोला, दंगा हो गया जी, बड़ा भारी दंगा। सावित्री के हाथ पैर ठंडे पड़ गए। अब सावित्री क्या करे? उसे रह रहकर अपने आप पर क्रोध आ रहा था। आखिर उसने बच्चों को भेजा ही क्यों? सावित्री पागल सी हो गई। बच्चों की मंगल कामना के लिए उसने सभी देवी देवता मना डाले।
शोरगुल शांत हो गया। रात के साथ साथ नीरवता बढ़ चली, पर बच्चे न आए। सावित्री हताश हो गई और फूट फूट कर रोने लगी। उसी समय जान पड़ा जैसे कोई गाड़ी आकर उसके द्वार पर रुकी हो। उसे वही चिरपरिचित स्वर सुनाई पड़ा। अम्मा! सावित्री दौड़कर बाहर आई। उसने देखा उसके तीनों बच्चे खान के साथ सकुशल लौट आए हैं। खान ने सावित्री को देखते ही कहा, वक्त अच्छा नहीं है अम्मा, बच्चों को ऐसी भीड़ भाड़ में बाहर न भेजा करो। बच्चे दौड़कर माँ से लिपट गए। छोटे ने कहा।
माँ, खान बहुत अच्छा है, खान ने ही हमें बचाया।